आप लोगों के लिए राजस्तान पुलिस से रिलेटेड ये सारे की सारे टोपिक कवर कियें जोब प्रोफाइल ठेक है जोब प्रोफाइल सेलेरी परमोशन फीजिकल मेडिकल सिलेबस और बैस्ट बुक देखिए यहाँ पे साथ के साथ पॉइंट में के कीज़े क्लियर करके चलोंगा और यह ऐसे चीज़े कवर नहीं किये कि मैंने कहीं पे भी किसी भी वेबसाइट से गुगल से सर्च करके मैं आपको कुछ भी बता दूँगा सारी की सारी चीज़े मैंने प्रैक्टिकली इन चीज़ों को फेस किया है मैंने सारी की सारी चीज़े प्रैक्टिली जो यहाँ पे इस टाइम पे जोब कर रहे हैं यहीं पे पुलिस के अंदर मैंने उन लोगों से बात यह जो कि मेरे मित्र हैं, अभी एजमेर में कारे रत हैं, उनसे बात करके मैं सारी की सारी चीज़े आपको बताने वालो हूँ, आपको काफी वीडियोज मिले होंगे, उन वीडियोज में आपको सेलेरी भी अलग-अलग चीज़े बताई गई हैं, आपको फिजीकल के लि वीडियों में हर एक चीज में quality की साथ और सच्छा ही के साथ आपको हर एक चीज content provide करवाया जाएगा तो ध्यान दीजेगा मैं इस पर बात करने वाला हूं दिखिए पहले हम बात करते जो profile लेकिन जो profile के बारे में बात करने से पहले आपको जान लेना जरूरी होगा कि इस से लेकिन एक चीज में आपको बता दूँ देखिए पोइंट रितिस आ रहे हैं तो यह आपको time लग सकता है इस वीडियो को थोड़ा सा देखने में थोड़ा सा लंबा पिरेड आपको लेके चलना होगा क्योंकि वीडियो हो सकता है कि 10 से 15 मिट तक भी चला जाए हो सकता उस तरीके चाप का फर्च क्या होगा सचाई को सब तक पहुँचाना मतलब इसको ज्यादा सी ज्यादा सेहर करना और अपनी जो राय है अगर कमी है तो comment section में जाके बताएगा अगर अच्छा ही है तो भी आप बताएगा जिससे मेरा मनोबल बढ़ेगा अगर कमी होगी तो मु Celery को लेकर के धरकती है तो मापको बता दू Salery जो Topic है इसको Clear करने शे पहले मापको बता दू कि salary पर जानने से पहले आपको यह जानना ज्यरूरी होगा जैसे आपने exam पास की जैसे आपने exam पास की तो उसके बाद में आपका जो training period होता है वो कितना होता है जो training का समय होता है वो था 9 month का ध्यान दिजेगा एक एक चीज cover करके चल रहा हूँ यहाँ पर training जो period होता है वो 9 month का होता है 9 month से लेकर कि ये और total मिलाकर कि बाकी जो 11 month और बचे हैं ध्यान दिजेगा मतलब total मिलाकर कि यह जो आपका 2 year तक 2 year तक का जो provision period होता है ठीक है मतलब यह आपका provision जो period होता है जिसमें आप अभी तक fix नहीं होते हैं इसके duration में आपकी salary क्या होती है दिखें आपको websites पे अलग-अलग salary बता रखिए अलग-अलग तरीके से बता रखा है पहले की time पे जब यह 7th पे लागू नहीं हुआ था तब कि मैं बात बता रहा हूँ तब आपको जो by hand मिलते थे 8000 something कुछ मतलब 8000 210 अलग-अलग-अलग website आपको अलग-अलग चीज़े बता रहे होगी मतलब मैं यह बता रहा हूँ कि आपको जो कैसी हैंड जो यहां पे उस time पे मिलते थे ना वो आर्चे साड़ी है 8000 के बीच में मिलते जब 7th पे commission लागू नहीं हुआ था अभी भी आपको यही बताया जा रहा है लेकिन नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है अभी जो है वो अगर मैं salary की बात करता हूँ तो मैं आपको बता दू यह पहले का था अभी जो आपका 2 साल तक आपका जो salary मिलता है वो आपको बता दू 13000 something कुछ मिलता है मतलब round भी गर मैं मैं लेके चलता हूँ तो आपको 14000 रुपे ठीक है 14000 रुपे की salary आपको जो भी जितने भते वगरा जो चीज़े होंगी उनको अभी आप सारी चीज़े cover करूँगा लेकिन अभी ध्यान दीजी training period में मतलब provision period में आपकी जो salary होती है वो अभी 7 पे commission लागो होने के बाद में आपकी 40,000 ये salary 14000 रुपे salary होती है उमीद करता हूँ ये समझ गए होंगी इसके बाद में आपका जो provision period खतम होने के बाद आपको जो permanent किया जाता है आपको fix हो जाती है आपकी job उसके लिए क्या क्या process होती है वो भी मैं आपको बता के चल रहा हूँ वीडियो के इन तक देखती जाएगा अगर आपको अच्छा लगता जा रहा है तो इसे यहाँ पे like करके बताती रहेगा और यहाँ पे comment करना भी आपका सबसे बड़ा परजोगा जिससे मुझे पता चलेगा कि मैं आपको जो भी information दे रहा हूँ वो best रह या नहीं है देखें दोस्तों जैसे ही आपके two year complete होते है ठीक है जैसे ही आपके two year complete होते है यह two year complete होने के बाद सबसे बड़ा point क्या होता है कि आपको यहाँ पे जो SP के बाद Supreme Land of Police है जो SP के पास सामने आपको समख आपको खुद को present करना होता है प्रस्तुत होना होता है यहाँ पे आपको यह होने के बाद अगर आपकी जो जितने भी vacations मतलब जितने भी आपने छुटियां कि यह holiday जो जितने भी लिये है वो आपकी छुटियां अगर ज्याता नहीं है तब तो आपको दो साल के बाद में ठीक है यह fix होने के बाद में आपकी salary क्या रहती है मैं आपको बता दू आपको अधिकतर website यह अधिकतर वीडियोज में आपको 23 सच्चार something कुछ salary बताई जा रहे है दोस्तों वो गलत है आपको जैसे आपका provision period खतम होता है द्यान दीजिएगा आपको जो next एक दो month से last मान लिजिए कि second month से आप यह मान के चलिए second month से आपकी जो salary हो जाएगी यह मान कर कि चलिए जिसे मैंने उनसे बात किये जो अभी पुलिस में कारी रहत है उन्होंने बोला कि minimum जो salary आपका सारे के सारे TDA मिला कर के 30,000 रुपे और भी इसमें जो आपकी और भी भत्ते वगेरा मिला कर के अभी उनको उनको चार साल के जो वो ही है उनको जो salary मिल रही है के सिनिंड वो मिल रही है 32,000 मतलब 32,000 रुपे के salary मिल रही है मतलब आप ये मान की चलिए बहुत अच्छा है कि 32,000 रुपे आपको 2 साल complete होने के बाद 7th pay है वो लागू होने के बाद आपकी salary 32,000 रुपे होगी आपको कोई भी doubt होगा कोई भी हो सकता है कि आपको कोई लोग confuse भी करे क्यों मैं सर्मानी गलत बता है मैं इस चीज को प्रूब करूँगा जैसे ही वो सर जैपूर आएंगे मैं आपकी इंट्रिव्यू करवा कि उनका उनसे बात करवाँगा सारी की सारी चीजे ठीक है ये चीजे कहीं पर भी website से उठा कर कि आपको नहीं बताएगी सारी चीजे clear की गई मैं ही चीजे कोशिष होती है अबbre het पहली होता है कि कुछे अपने आप में जैसे कुछ ना कुछ इसका की कोशिश होती है तो यहां पर जिसी आपकी जो जोब होती है वो कोस्टेबल की होती होने सारी की की होने के बाद में इसका जो promotion होता है ठीक है इसका जो promotion होता है head constable में ठीक है इसका जो promotion होता है head constable में लेकिन यह जो promotion आजकल का जो है वो minimum 18 साल कर दिया गया है 18 साल से पहले इसका promotion नहीं होता लेकिन यह ऐसा fix भी नहीं है अगर आपके depend करता है कि आपके work experience पे आपका काम कैसा होता है उस पे अधिकारिक तोर पे आपकी जैसे कई बार यह होता ना कि आपकी समझाइज करके या कैसे भी करके आपका जो promotion हो सकता है लेकि normally जो अपन लेके चलते हैं यहारा साल लेकर के चलते हैं इससे पहले भी हो सकता हूँ depend करता आपके work पे आपके काम पे आपके वेवार पे यह सारी चीजे भी इसमें helpful होती है head constable जो कि आपने देखा होगा जो जो दो फित लगी हुई होती है वो head constable होते हैं यहां पे वन श्टार जो देखा होगा वो ऐसा ही होता है इसके बाद में जब promotion होता है तो sub inspector यहां पे आपको 2 star मिलते हैं ठीक है और जैसे ही यह आगे बढ़ता है तो यह c.i.i.o. circle inspector जिनके 3 star होते हैं इस तरीके से यह process आगे चलता रहता है तो promotion का भी मैंने बता दिया है आपको इस थरीके से आपको enrolls को follow करते हुए आगे चलना होता है तो दोस्तों कैसा लग रहा है बताती जाएगा ठीक है यह comment करना मत बूलिएगा दिखें इसको जल्दी से note कलेजी अगर आपको नहीं पता था तो next point पर हम चलते हैं physical के बारे में देखें दोस्तों physical के बारे में ऐसे तो आपको सब कुछ पता होगा क्योंकि आपने form बरा है लेकिन मैं कुछ आपको अंदरूनी बाते बताने वाला हूँ पहले आपको उन चीजों को जान लेना बहुत जरूरी होगा देखें physical जब हम करते ऐसे बड़े-बड़े धावक थे जो की fail हो गए थे क्यों उनकी reasons थे कि मेरे से कहीं कंकर आ गया मेरे पेरों में मेरे जूते से नहीं दोड़ा गया जूते से अगर दोडने को कहते तो मैं जरूर दोड लेता यह सारे reasons जैसे आप study कर रहे हो ना उसके साथ physical पर time अभी से द में दिया गया है धान दीजीगा आप यह सोच के चलते हो कि हां मैं 25 मिनिट में तो बहुत आसानी से कर लेता हूं कभी और confident मत हो ना इसकी practice continue रखना क्योंकि यह दोड़ ही है जो बहुत से लोगों को वापस से आपके सपनों को वापस पीछे धकेलने के लिए आपकी दुस चीज़े होती है जब physical होते वक्त देखिए दोड में तो ऐसा कुछ मिलेगा नहीं लिकिन आपका सीना मापते समय सबसे बड़ा point ध्यान दीजीगा इस चीज में अगर आपका सीमा सिना मापते वे सबसे बड़ा point आपके लिए बहुत हैल्फुल होने हो लाव इध्यान दीजी जिसका बहुत से कैंडिडेट को नहीं पता होता है अगर आपका सीना मापते वे सबसे बड़ा आपते हुए या फिर आपकी हाइट चेस्ट में कोई भी प्रोग्लम आती है और आपको बाहर कर दिया जाता है तो आपके लिए एक बहुत बड़ा point है जो आपको किसी यूटूबर ने नहीं बताया होगा ध्यान दीजीएगा आप यहां पे वापस से जाकरके 500 रुपीज deposit करवा के ध्यान दीजीएगा मेरी बात के वापस जाके 500 रुपे की रशीद कटवा करके उन्हें वापस से अपना physical जो measurement होता है उसके लिए आप request कर सकते हैं यह 500 रुपे अगर आप उसमे physical test में वापस से अगर आप pass हो जाते हैं तो यह 500 रुपे आपको refund हो जाते हैं ध् ध्यान दीजीएगा इस सबसे बड़ा point कही candidate पिछली बार इस चीज को लेके पस्ता है थे क्योंकि उन्हें नहीं बताया गया तो उन्हें नहीं पता था अब मैं आपको यह चीज अब भी बता रहों अगर कहीं आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो इस चीज का फाइदा ध्यान दीजीएगा यह physical बाकी आपको chest weight यह सारी चीज आपको पता होगी नहीं पता तो comment section में जाके बता दीजीएगा यह सारी चीज भी हम आपको बता दूँगा क्योंकि यह ज्यादा matter लेकर चलूँगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो physical के बारे में आप सब hard होता होगा मैं आपको insert में सी पितना सा बता दूँ इसका जो medical अगर normally आप physically fit हैं तो आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आर्मी जो भी belt की नोकरी होती उसकी तरह के से इसका physical जो जैसे normally हुआ है न वैसे इसका medical होता है ठीक है क्योंकि आर्मी वगरा हम तो physical भी बहुत टफ होता है medical normally आपकी शरीर की जाँच की जाती है उसके बाद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको medical में out किया गया है तो भी आपको जिस रेफर वहाँ पे मिलता है उसी तरीकी से आपको वापस से medical करने का chance दिया जाता है तो medical को लेकर आप बिल्कुल भी tension मत लीजिएगा कि medical इसमें tough होता होगा medical normal होता है आपकी जो normally शरीर की जाँच की जाती है ठीक है इसमें normally आपको भी बता है कि इसमें बस आपका जो mentally आप disturbed नहीं होने चीए mentally आप जो fit होने चीए सबसे बड़ा point आपके लिए यही होता है उसके बाद आपके वनान देता जो होती है वो नहीं होनी चीए आपको यह छोटी छोटी बाते हैं जो normally आपको पता है फिजीकल ही मतलब कहीं पर आपको पता है कि गुटनों के अंदर जो आपका gap देखा जाता है वो चीज़े नहीं होनी चीए यह सारी चीज़े आपकी medical क अंतरगत आती है और इससे ज्यादा कुछ भी medical में tough नहीं होता है यह आपका medical हो चुका इसके बाद में हम syllabus की बात करने वाले हैं syllabus का मैंने पहले भी video upload कर रखा लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ आपको अच्छे से पता है कि इसके अंदर syllabus में एक तो आएगा आपका reasoning ठीक है reasoning subject आता है जो कि सबसे important है आपका यहां पर यह है आपका reasoning reasoning आपका आपको अच्छे से पता है reasoning प्लस computer आएगा जो कि आपके total 60 questions आएगे ठीक है 60 questions जो total marks होंगे 30 marks के होंगे ज्यान दीजीगा उसके बाद में आपका जो Indian gk ठीक है Indian gk plus आपका science है Indian gk plus science यह सारी की सारी चीज़े अगर आपन मिलाते हैं यह सारी की सारी चीज़े आपको 35 questions मिलेंगे 35 questions जो कि 17 marks के होंगे इसके अंदर आपका जो चलेगा एक और पार्ट होगा आपका जो महिला है बाल विकास वाला है ठीक है महिला एवन बाल विकास का जो topic है वो जो topic के इसमें 10 questions आएंगे जो कि आपके 5 marks के होंगे उसके बाद में जो fourth part होता है वो राजिस्तान gk के इसमें कला संसकरती सब कुछ आता है जिसके अंदर आपके 45 questions आएंगे 45 questions जो कि आपके सारे 22 marks के होंगे यह ऐसे करके total आपके 150 questions होंगे दोस्तों और यह 75 marks के चुका हूं जो reasoning का portion है वो मैं आपको करवा रहा हूं यहां पर online इसकी classes चालू है जीरो सी hero का बेच चालू है आप description में जाकर किसका link देख सकते हैं पूरी के पूरी अभी तक 23 classes complete हो चुकी है इसके सासाथ मैंने इसके लिए एक नोर्स के लिए भी अगर जो लोग आपकी यहां पढ़ रहे हैं मैंने नोर्स भी यहां पिसको provide करवा रखे हैं जो कि आपको details दी गई हैं आप इन नमबर पे 773-943-243 पर contact करके आप नोर्स भी ले सकते हैं तो यहां पर reasoning आपका जो सबसे main area है ना वो मैं आपको करवा के चल रहा हूं पूरा का पूरा cover करूंगा आप विश्वास कीजिए आपको कोई problem नहीं आएगी तो ध्यान दीजिएगा यह आपका सिलेपस हो गया इसके बाद में best book के बारे में मैं बात करने वाल हूं लेकिन best book की वीडियो काफी लंबा हो जाएगा अगर आपको best book के बारे में जानना है तो comment section में जाकी बताएग और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा फेल आएगा कम से कम इसमें minimum 1000 लाइक्स तो होने चाहिए तब ही मुझे लगेगा कि आप लोगों कोई सीच की नीर्थ और आप लोगों को पसंद आया है और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा कीजिए का कल कल के दिन में ये वीडियो इतने लोगों तब पहुंचाना सी जिससे उन लोगों को फाइदा हो सके उमीद करता हूँ आपको एक एक चीज़ का पता चलाओगा इसके साथ मैं आपको बता दूँ ये कुल मिला कर कि इसकी जोब प्रोफाइल की मैं बात करता हूँ कि जिस जोब में आपको 30 से 32 अज़ रिलेक्स मिलता है ऐसे लोगों की बातों में मताईए अपने फ्यूचर को एक यहां पर ऐसे पुलिस में जाकर कि वो भी रहस्तान पुलिस में बहुत आराम की नोकरी है आराम से तयारी कीजिए आपको पता है कि 16,80,000 फोम लगे हैं 5,000 पोस्ट है आपको बहुत ज्यादा मैनत करने की जरूरत है मुझसे जो हो पाएगा हर कदम पर मैं आपके साथ बना रहूंगा और इसके साथ आपको एक और वीडियो आने वाला है उस वीडियो में मैंने आपको मीनिमम मार्क्स कितने कवर करके चलने है और आपकी फोटो पे आपकी जो है गुडेटो बर्त ल दो हुआए और नहjangएगगागगगगगागगगा नह चलने हो प्सके सा छ kayakज़ा है और एम मना कितने होई शाथ भागग आपके चलने की जोड़े वास त WRके जो तरह ट दो हैं में वां में मार्क्यद़ हूएएब ओट कोया है प्त हैं आपको आएऴ ओने के उने पहाने